नमस्कार दोस्तो, इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज की जो ये वीडियो है वो है नई दिल्य से हाज़िपूर जंक्षन बिहार तक चलने वाली सबी ट्रेंस की जानकारी के बारे में ये बात करेंगे जो भी नई दिली से हाज़िपूर बि पीच में कौन कौन चलती है वैसे इस त्रूट पे तक्रीवन 20 ट्रेने चलती है जिन मेंसे दो राजधानी ट्रेन है एक ग्रीवरस ट्रेन है बारा मेल एक्स्प्र conveकी ट्रेन है एक एसी सूपर फास्ट करेन है एक संपर्क रांती ट्रेन ऐ और बाएंगे चलो पारेंगे तो चलाएंगे दोस्तो को को आगे बढ़ाते हैं आगे हम बात करेंगे नई दिली से हाजीपूर तक चलने वाली सबी ट्रेंज की जानकरी के बारे में एक एक करके बात कर लेते हैं तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं जो सबसे पहली ट्रेन है दिली से हाजीपूर के बीच में वो है अवद असाम एक्सप्रेस जो की डेली ट्रेन है हफ़ते के साथो देन चलती है ये जो ट्रेन है पुरानी दिली स्टेशन से रोजाना सुबह 7 बच के 50 मिनट पे चलती है और हाजीपूर जंक्शन बिहार में सुबह 5 बच के 23 मिनट पे सुबह पहुंचती है 21 गेंटे 33 मिनट पे अपनी जर्नी जो है कवर कर लेती है डेली ट्रेन है इसका ट्रेन नंबर है पंद्रा 910 और इसमें फरस्ट एसी सैकेंड एसी थर्ड एसी स्लिपर क्लास और जर्न क्लास के डिब्बे हैं 995 किलोमेटर क इसके डिब्यूगारे पूर करती है और इसकी आवरीश स्पीड जो है शुड़ पे वो है 46 किलोमेटर पर और इसके बाद जो दूसरी ट्रेन है शुरूट पे वो है राजधानी टाइप की ट्रेन जिसका नाम नियू डिली डिबुगड राईजधानी एक्सPRESS, जो वाया ब्रावनी होकर चलती है, अगर बात करें इस ट्रेन के पारे में, वैसे ही है, जो ट्रेन है, नियू डिली से डिबुगड राईजधानी सांब के बीच में चलती है, बर मैं जो आपको डेटेल apartments बता रहा हूं, व बिहार में 17 गंटे 35 मिनट बाद रात के 3 बजे पहुंचती है इसमें 1st AC, 2nd AC, 3rd AC कोच है इसके बाद जो अगली ट्रेन एस रूट पे वो है New Delhi डिबरूगड राजधानी एक्सप्रेस जो वाया समस्तिपूर होकर चलती है यह अभी दोनों राजधानियां जो है COVID-19 स्पेश पहुंचती है इसमें भी 1st AC, 2nd AC, 3rd AC कोच है इसके बाद जो अगली ट्रेन चलती है इस रूट पे वो है अमरिसार सहर साग गरीब रथ एक्सप्रेस यह गरीब रथ टाइप की ट्रेन है अभी जो हाल फिलाल में वैसे COVID-19 स्पेशल ट्रेन की नाम चल रही है जैसे भी मैं पांच जनवेरी को यह ट्रेन रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ बट नॉर्मली ट्रेन का जो ओप्रेशन होता है उसके बारे में आपको बता रहा हूँ तो यह गरीब रथ एक्सप्रेस जो है नई दिल्ली से हर इतवार बुदवार शनिवार को सुबा 11 बच के 5 मिनिट पे 15 नमबर प्लाटफॉर्म से रवाना होती है और इसका ट्रेन नमबर है 122.04 हाजीपुर जंक्षिन में 17 गेंटे 20 मिनिट बाद सुबा 4 बच के 25 मिनिट पे पहुंचती है इसमें 3D AC और AC चेयर कार के कोच है 1000 किलिमेटर का डिस्टन जो है कवर करती है इसके बाद जो अगली ट्रेन चलती है इस रूट पे वो है बिहार संपर करांती एक्सप्रेस जिसका ट्रेन नमबर है 12566 ये जो ट्रेन है नई दिली से रोजाना दोपहर के 2 बच के 15 मिनिट पे 14 नमबर प्लाटफॉर्म से रवाना होती है और हाजिपूर जंक्षन बिहार में ये सुबा 7 बच के 24 मिनिट पे पहुंचती है और 17 गंटे 9 मिनिट पे अपनी धूरी जो है कवर कर लेती है और ये डेली ट्रेन है इसमें 1st AC, 2nd AC, 3rd AC, 3rd AC स्लिपर क्लास और जनल क्लास के रिब्बे हैं 1025 किलोमेटर का डिसन जो है कवर करती है अभी भी ये ट्रेन जो है COVID-19 के नाम से चल रही है और ये जो ट्रेन है इसका टाइम टेबल जो COVID-19 का है वो थोड़ा सा अलग है इसलिए आप टाइम टेबल जुरूर चेक कर लें जब भी आप बुकिंग या बोर्डिंग करें ट्रेन में इसके बाद जो अगली ट्रेन चलती है इस रूट पे वो है न्यू डिली न्यू जलपाई गुरी सुपर फास्ट एक्सप्रेस ये जो ट्रेन है बाई वीकली ट्रेन है नई दिली से ये जो ट्रेन है हरितवार और बुदवार को दोपेर के 3 बच के 5 मिनिट पे रवाना होती है 13 नंबर प्लैटफॉम से और हाजिपूर जंक्शन में सुबह 9 बच के 5-7 मिनिट पे पहुंचती है इसका ट्रेन नंबर है 19-601 ये जो ट्रेन है पुरानी दिली स्टेशन से हर शनिवार को दोपेर के 3 बच के 5 मिनिट पे रवाना होती है और हाजिपूर जंक्शन बिहार में 4 या 5 नंबर प्लैटफॉम पे ये सुबह 9 बच के 7 मिनिट पे पहुंचती है 18 गेंटे 2 मिनिट पे अपनी जर्नी जो है कवर कर लेती है इसके तक्रीबन 10 स्टेशन से हर शनिवार को चलती है इसमें सेकंड इसी थर्ड इसी स्लिपर क्लास और जर्न क्लास के डिबह है 995 किलोमेटर का डिसन जो है कवर करती है और इसकी आवरेस पीड जो है इस रूट पे वो है 54 किलोमेटर पर आवर male express type की train है इसके बाद जो सबसे slowest train है इस route पे वो है लिच्वी express जिसका train नंबर है 14.006 ये जो train है आनंद विहाड टर्मिनल नहीं दिल्ली से हर रोज दुपहर के तीन बच के दस मिनट पे दो नंबर प्लाटफॉम से रवाना होती है और हाजिपूर जंक्शन बिहार में दुपहर के तीन बच के 27 मिनट पे चार नंबर प्लाटफॉम पे पहुंचती है है 24 गैंटए 17 मिनट में अपनी जन्झी जो है कवर कर लेती है और इसके तक्रीवें 38 स्टेशन है इसमें सेकिंड इसी थर्ड इसी इसलिप पर क्लास और जन्रन में ग्रुट के डिबहे हैं 1070 किलोमेटर का डिसन जो एक वर करती है और इसकी आवरीश पीड जो है इस रूट पे वू है 44 किलोमेटर पर आवर लिच्वी एकस्प्रस के बाद जो अगली ट्रेन चलती है पराणी दिली स्टेशनी जो है अमरपाली एक्सप्रेस जो है बहुत ही पॉपुलर ट्रेन है नॉर्दन इंडिया में और यह जो ट्रेन है इसका ट्रेननलमनल है 15 sarasooart आमरपाली एक्सप्रेश जो है पुरानी दिली स्टेशन से हर रोज दोपहर के तीन बच के बीस मिनट पे ग्यारा नंबर प्लाटफॉम से रवाना होती है और हाज़िपूर जंक्शन बिहार में ये सुबा ग्यारा बच के पांच मिनट पे चार या पांच नंबर प्लाटफॉम पे पहुंचती है उन्निस घंटे पेंटालिस मिनट पे अप्टी चरनी जो है कवर कर लेती है इसके तकरीबन 23 स्टेशन से हैं डेली ट्रेन है इसमें सेकंड इसी थर्ड इसी स्लिपर क्लास और जेनल क्लास के डिपे हैं एक हजार इकिस किलोमेटर का डिस्टन जो है कवर करती है और इसके आवरे स्पीड जो है इस रूट पे वो है बावन किलोमेटर पर आवर इसके बाद जो अगली ट्रेन चलती है इस रूट पे वो है आनद विहा टर्मिनल रक्सौल सद्भावना एक्सप्रेस जो वायसीता मरी होकर चलती है इसका ट्रेन नमबर है 14.008 वाय सीता मड़ी होकर यह हर मंगलवार और व्रस्वतिवार को चलती है आनद विहा ट्रमिल से शाम को चार बचके 25 मिनट पे चलती है और हाजीपुर जंक्शन में 4 बचके 15 मिनट पे पहुंचती है 23 गेंटे 50 मिनट में पुरी जर्नी जो है कवर कर लेती है इसके तकरीबन 30 स अगली ट्रेन चलती है इस रूट पे वो है आनंद विहा ट्रमिनल रकसौल सद्भावना एक्सप्रे जो वाया सा गौली होकर चलती है यह जो ट्रेन हर इतवार और शुकरवार को आनंद विहा ट्रमिनल से शाम के 4 बचके 25 मिनट पे चलती है और हाजीपुर जंक्शन में शाम के 4 बचके 15 मिनट पे चार नंबर प्लाटफॉम पे जाके पहुंचती है 23 गेंटे 50 मिनट पे अपनी जर्नी जो है कवर करती है हर इतवार और शुकरवार को यह चलती है इसमें सेकंड एसी थर्ड एसी सिलिपर क्लास और जर्न क्लास के डिपे हैं 1045 किलोमेटर का डिस देखके इतरे दरेंब करें इसके बाद जो अगली ट्रेन है वो है आनंद विहा ट्रमिनल रक्सौल सथभावना एक्सप्रेस ज हर बुद्वार को चलती है वाया फैजाबाद होकर आनंद विहा ट्रमिनल से हर बुद्वार को शाम के 4 बचके 25 मिनट पे एक नंबर प्लैट के टिपबे हैं इसके बाद जो अगली ट्रेन चलती है जो कि सबसे सूपर फास ट्रेन है वो है अरना चल एसी सूपर फास एक्सप्रेस एसी सूपर फास टाइप की ट्रेन है इसका ट्रेन नमबर है 2412 आनंद विहाद ट्रमिनल से यह हर इतवार और व्रसपतिवार को शाम के चार बचके 45 मिनट पे रवाना होती है और हाजीपूर जंक्षन बिहार में 15 गेंटे 50 मिनट बाद यह ट्रेन जो है सुबाद बचके 35 मिनट पे पहुंचती है इसमें फर्स एसी सेकंड एसी थर्ड एसी के कोच हैं और उन्निस सोड़ एक हजार नौ किलोमेटर का डिसन जो पुरभिया एक्सप्रेस विशाली एक्सप्रेस बाद में आगी पहले पुरभिया एक्सप्रेस पुरभिया एक्सप्रेस जो है हर सोमवार और शुकरवार को आनंद भी है ट्रमिनल नई दिल्ली से शाम के 5 बचके 10 मिनट पे रवाना होती है हाजीपूर जंक्षन के लिए और दो नंबर प्लैटफॉम पे दोपहर के एक बच के 27 मिनट पे पहुँचती है 20 गेंटे 17 मिनट में अपनी जर्नी जो है कवर कर लेती है इसके तकरीबन 15 स्टेशन्स हैं और इसमें 1st AC, 2nd AC, 3rd AC, 3rd AC सिलिपर क्लास और जर्न क्लास के डिबबे हैं यह जो ट्रेन है 987 किलोमेटर का डिस सें जो है कवर करती है इसके बाद नियू डेली से हाजीपूर तक चलने वाली जो अगली ट्रेन है जो की सबसे पवलो ट्रेन है जिसके बारे में पहले ही जिकर कर दिया था अब दुबारा जिकर कर रहा हूं जो की है विशाली सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो की अभी COVID-19 स्पेशल ट्रेन के नाम से भी चल रही है ये जो ट्रेन है विशाली सुपरफास्ट एक्सप्रेस डेली ट्रेन है नई दिली से रुजाना शाम के साथ बचके पचास मिनट पे ये आठ नमबर प्लाटफॉर्म से रवाना होती है और इसका ट्रेन नमबर है 12554 और तक्रीवन 17 गंटे 55 मिनट बाद ये ट्रेन जो है हाजीपुर जंक्षन बिहार में दुपहर के एक बच के पे 49 मिनट पे पहुंचती है इसके बाद जो अगली ट्रेन है इस रूट पे वो है अजमेर किशन गंज गरीब नवाज एक्सप्रेस अजमेर किशन गंज गरीब नवाज एक्सप्रेस जो है पुरानी दिली स्टेशन से हर सोमवार, मंगलवार और वरस्पतिवार को पुरानी दिली स्टेशन से रात के 8 बच के 30 मिनट पे ये रवाना होती है और हाजिपुर जंक्शन बिहार में शाम के 5 बच के 25 मिनट पे रात के 5 बच के 25 मिनट पे पहुंचती है और 20 गेंटे 55 मिनट में अपनी जर्नी जो है कवर कर लेती है, इसके तकरीबन 14 स्टेशन्स हैं, इसमें 1st AC, 3rd AC, Slipper Class और 1012 किलोमेटर के गरीब जो है यात्रा अपनी कवर करती है, इसके बाद जो अगली ट्रेन है, इस रूट पे वो है, स्वतंतरता सेनानी एक्सप्रेस जो की अभी COVID-19 स्पेशल ट्रेन के नाम से भी चल रही है, जिसका थोड़ा सा टाइम टेमल जो है, चेंज है, वैसे नॉर्मली अगर बात करें तो स्वतंतरता सेनानी एक्सप्रेस जो है, वो नई दिली से हर रोज रात के 8 बचके 40 मिनट पे जर्ना क्लास के डिपे हैं, इसके बाद जो अगली ट्रेन चलती है, इस रूट पे वो है सर्यू यमना एक्सप्रेस, सर्यू यमना एक्सप्रेस जो है, पुरानी दिली स्टेशन से हर सोमवार, बुदवार और शनीवार को रात के 9 बचके 10 मिनट पे 13 नंबर प्लाटफॉर से रवाना होती है, इसका ट्रेन नंबर है, 14650 मेल एक्सप्रेस ट्राइब की ट्रेन है, और हाजिपूर जंक्शन बिहार में ये शाम के 6 बचके 5 मिनट पे 20 घंटे 55 मिनट बाद पहुंचती है, इसमें 2 AC, 3 AC सिलिपर क्लास और जन्र क्लास के डिपे है, 1012 किलोमेटर का ड स्वतिवार, शुकरवार को ये, रात के 9 बचके 10 मिनट पे 12 नंबर प्लाटफॉर्म से रवाना होती है, और हाजिपूर जंक्शन बिहार में शाम के 6 बचके 5 मिनट पे पहुंचती है, 20 घंटे 55 मिनट में अपनी जरनी जो है, कवर कर लेती है, और इसमें 2 AC, 3 AC सिलिपर क् डिपे है, 995 किलोमेटर का डिसन जो है, कवर करती है, और इसकी आवरेस पीड जो है, इस रूट पे वो है 48 किलोमेटर पर आवर, वैसे ये जो शीहिद एक्सप्रेस है, अमरे सर से जैन अगर की बीच में चलती है, बट मैं जो आपको डिटेल्स बता रहा हूं, वो पुरा आनंद विहाट रमिनल से हर शुकरवार को रात के 11 बच के 45 मिनट पे ये रवाना होती है, तीन नमबर प्लैटफॉम से, और हाजिपूर जंक्शन बिहार में रात के 8 बजे पहुंचती है, दो नमबर प्लैटफॉम पे, और 20 गेंटे 15 मिनट पे अपनी जर्नी जो है, कवर कर लेती है, इसके तकरीबन 13 स्टेशन हैं, हर शुकरवार को ये चलती है, इसमें सेकंड एसी थर्ड एसी स्लिपर क्लास और जनल क्लास के डिपे हैं, 974 किलोमेटर का डिसन जो है, कवर करती है, और इसकी आवरेज स्पीड जो है, इस रूट पर 40 किलोमेटर पर आवर, दो आपको लेटेस वीडियो की नोडिफिकेशन मिलती रहे, धन्यवाद